कल हमने क्या किया था, डायमेंशन वगैरह किए थे, कुछ डायमेंशन और भी बचे हुए हैं, देखो उनको करते हैं। एंगुलर मोमेंटम का नहीं किया था आपने, ठीक है। एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, एम वी आर होता है, ठीक है, उसका फॉर्मूला होता है। एम से आप किसको रिप्रेजेंट करते हो, मास को, और वी से आप किसको रिप्रेजेंट करते हो, वेलोसिटी को, आर से आप रेडियस को। तो एम आ गया। वेलोसिटी क्या होती है आपकी, वेलोसिटी होती है आपकी डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। जो रेडियस होता है उसकी जो, जो यूनिट होती है वो क्या होती है, लेंथ। तो यहाँ से क्या आ गया, एम आ गया, जो डिस्प्लेसमेंट की हो गई वो हो गई लेंथ, और टाइम की टी, इंटू में क्या आ गया आपके पास एल, जो रेडियस का आया था वो। यहाँ से इसका डायमेंशन फॉर्मूला क्या आ गया, M one L two T minus one. देखो इसके बाद एक और फिजिकल क्वांटिटी है, रेजिस्टेंस है, ठीक है। रेजिस्टेंस का कोई आपको ये बोल ले कि क्या निकालो, इसका डायमेंशन फॉर्मूला निकालो, आपको पता है V is equal to I R, वहाँ से आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, वी अपॉन आई। आप क्या रख दोगे, पोटेंशियल का और इलेक्ट्रिक करंट का जो <coughs> जो डायमेंशन आपने निकाला वो रख दोगे, क्या आ जाएगा, रेजिस्टेंस का। उसके बाद होती, आती है आपकी डेंसिटी। डेंसिटी क्या होती है, मास अपॉन वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होती है आपकी, लेंथ क्यूब, ठीक है। लेंथ क्यूब होती तो मास का क्या आ जाएगा आपके पास, मीटर, और वॉल्यूम का क्या आ जाएगा आपके पास, लेंथ क्यूब। यहाँ से इसका डायमेंशन फॉर्मूला क्या आ गया, एम वन, एल ऊपर जाएगा तो क्या आ जाएगा, माइनस थ्री, टी, टी की पावर क्या आ गई, जीरो। और जो पावर्स होती है उसको ही आप क्या बोलते हो, डायमेंशन। अब देखो अगर आपके एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आ जाए कि देखो name any two physical quantity, कोई भी आप ऐसी दो फिजिकल क्वांटिटी का नाम बताओ जो क्या होती है, डायमेंशनलेस होती हैं, ठीक है। डायमेंशनलेस मतलब उनके पास डायमेंशन नहीं होता, लेकिन उनके पास क्या होती है, यूनिट होती है, ठीक है। Name any two physical quantity, दो फिजिकल क्वांटिटी का नाम बताओ जो क्या है, डायमेंशनलेस है, लेकिन उनके पास क्या है, यूनिट है, ठीक है। ऐसी दो फिजिकल क्वांटिटी आपकी कौन कौन सी आएंगी, ऐसी दो फिजिकल क्वांटिटी आपकी एक तो आएगी आपकी एंगल, एक आएगी आपकी सॉलिड एंगल, ठीक है। इसमें जो, इसमें जो एंगल होता है वो क्या होता है, देखो <coughs> एंगल क्या होती है आपकी, डायमेंशनलेस क्वांटिटी होती है, मतलब एंगल का कोई डायमेंशन नहीं होता, लेकिन जो एंगल की यूनिट होती है वो क्या होती है, रेडियन, ठीक है। एक तो फिजिकल क्वांटिटी आपकी ये हो गई जिसके पास क्या है, यूनिट है, बट उसके पास डायमेंशन नहीं है। एक आपके पास क्या आ गई, सॉलिड एंगल आ गई, ठीक है। सॉलिड एंगल भी क्या है, एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, उसकी यूनिट क्या होती है आपकी, स्टेरेडियन है, ठीक है। तो आपको पता चला दो फिजिकल क्वांटिटी है जो क्या है, डायमेंशनलेस है, लेकिन उसके पास क्या है, यूनिट है।
अब आपको कोई ये बोले कि फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशन हो, ठीक है, कोई भी ऐसी फिजिकल क्वांटिटी का नाम बताओ जिसका क्या हो, डायमेंशन हो, ठीक है, लेकिन उसकी यूनिट ना हो, तो ये कभी नहीं होगा। आपको कोई ये बोले कि फिजिकल क्वांटिटी है, ठीक है, आपके पास कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है, वो डायमेंशन लेस कोई भी फिजिकल क्वांटिटी का नाम बताओ और जिसकी यूनिट आपके पास अवेलेबल हो, ठीक है, यूनिट आपके पास हो लेकिन जो डायमेंशन लेस हो वो कौन कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है, मैंने अभी अभी बताया। एक तो होता है आपका एंगल, एक होता है आपका सॉलिड एंगल, ठीक है, और जो फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशन हो उसकी यूनिट ना हो, ये कभी नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद करते हैं प्रिंसिपल ऑफ homogenity. क्या होता है आपका प्रिंसिपल ऑफ homogenity? देखो प्रिंसिपल ऑफ homogenity होता है आपका किसी भी फिजिकल क्वांटिटी में, पहले ये देखो homogenity का मतलब क्या होता है आपका, homogenity का मतलब होता है आपका सेम, मतलब सेम चीज़, ठीक है। तो देखो किसी भी फिजिकल क्वांटिटी में आप क्या करो, सेम चीज़ उसमें क्या कर, या तो कर दो ऐड कर दो या फिर उसमें क्या कर दो, सेम चीज़ सब्ट्रैक्ट कर दो, ठीक है। अब देखो जो इसकी जो डेफिनेशन होती है वो क्या होती है, the dimension of each term of an equation must be same. Dimension of each term of an equation, dimension each term equation की मस्ट बी सेम। और we can, और आपको ये, ये भी बोल सकते हो आप इसको, we can add और सब्ट्रैक्ट सेम क्वांटिटी, ठीक है। मतलब ऐड आप क्या करो, सेम क्वांटिटी करो या और आप इसमें सब्ट्रैक्ट करो वो भी क्या करो, सेम ही क्वांटिटी। लेकिन आप मल्टीप्लाई और डिवाइड उसमें कुछ भी कर सकते हो, लेकिन ऐड और सब्ट्रैक्ट करोगे ना आप उसमें, तो आप उसमें सेम चीज़ ही ऐड करोगे और सेम चीज़ ही सब्ट्रैक्ट करोगे। देखो इसकी डेफिनेशन आप ये, एक ये भी बोल सकते हो कि we can add और subtract similar, we can add और सब्ट्रैक्ट सिमिलर फिजिकल क्वांटिटी, ठीक है। We can add और सब्ट्रैक्ट सिमिलर फिजिकल क्वांटिटी, आप जोड़ और घटा सिमिलर फिजिकल क्वांटिटी करोगे। देखो फॉर एग्जांपल आप देख लो कि आपके पास, आपको कोई ये बोले कि फोर सेकंड क्या आपके पास टाइम है, जो टाइम की यूनिट क्या होती है वो क्या होती है आपके पास सेकंड है। और क-, कोई आपको ये बोले कि आपको प्रिंसिपल ऑफ homogenity निकालना है, ठीक है, उसमें आप थ्री सेकंड और ऐड कर सकते हो, हाँ जी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, क्योंकि प्रिंसिपल ऑफ homogenity आपका ये बताता है कि हम ऐड और सब्ट्रैक्ट क्या कर सकते हैं, सेम चीज़ सिमिलर फिजिकल क्वांटिटी उसमें ऐड कर सकते हैं। मतलब टाइम में क्या ऐड किया हमने, टाइम ऐड किया, तो ये हम हो सकता है, ठीक है। अब देखो कोई आपको ये बोले कि आपके पास क्या है, एक फाइव न्यूटन क्या है आपके पास, फाइव न्यूटन क्या है? फोर्स है, क्योंकि जो न्यूटन होती है वो किसकी यूनिट होती है आपके पास? फोर्स की यूनिट होती है। कोई आपको उस और आपको ये बोले कि इसमें इसमें आपको क्या ऐड करना है? थ्री एम्पियर ऐड करना है। और एम्पियर क्या होती है आपकी? करंट की यूनिट होती है। तो आप फोर्स में कभी करंट को ऐड नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आपका principle of homogenity ये बताता है कि आप सेम चीज़ में सेम चीज़ ऐड कर सकते हो, ऐड या फिर सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, लेकिन आप मल्टीप्लाई और डिवाइड कुछ भी कर सकते हो। अब आपको कोई ये बोले कि for example five newton force है आपके पास, फोर्स क्यों? क्योंकि न्यूटन क्या होती है? फोर्स की यूनिट होती है आपके पास। उसमें आपको क्या करना है? टू न्यूटन और ऐड करना है, ठीक है। तो फोर्स में आपको क्या ऐड करना है? फोर्स ही ऐड करना है ना। तो ये क्या हो सकता है? ये हो सकता है क्योंकि वी कैन ऐड और सब्ट्रैक्ट सिमिलर फिजिकल क्वांटिटी। तो आपको फोर्स में फोर्स ही क्या करना है? ऐड करना है, ये हो सकता है। अब देखो the dimension of each term of an equation must be same, ठीक है, ये आपने पढ़ लिया। और वी कैन ऐड और सब्ट्रैक्ट द सेम क्वांटिटी, आप ऐड और सब्ट्रैक्ट क्या कर सकते हो? Same quantity. Only those physical quantity can be added और subtracted which have same dimension. देखो ओनली दोज फिजिकल क्वांटिटी, आप उन फिजिकल क्वांटिटी को ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हो जिनका क्या हो आपके पास डायमेंशन क्या हो, सेम हो। सेम डायमेंशन की फिजिकल क्वांटिटी आप ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद देखो आप इसको ये भी बोल सकते हो the dimension of all the terms written on both the side of a correct equation should be same. जो आपका डायमेंशन होता है ऑल दी टर्म्स का written on both side of a correct equation should be same. दोनों साइड क्या होंगी, करेक्ट इक्वेशन होगी, वो दोनों साइड में क्या होगी आपकी सेम होगी, ठीक है। अब देखो फॉर एग्जांपल वेलोसिटी आपके पास, वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, डेंसिटी का मास अपॉन वॉल्यूम, एक्सेलरेशन का क्या है, वेलोसिटी ओवर टाइम। मतलब आप मल्टीप्लाई और डिवाइड कुछ भी कर सकते हो, लेकिन जो आपको ऐड या सब्ट्रैक्ट करना होता है ना, वो आप सेम क्वांटिटी ही ऐड या सब्ट्रैक्ट करोगे। देखो फॉर एग्जांपल आपको क्या करना है, देखो एक क्वेश्चन कर लेते हैं, find the dimension of A and B. आपको क्या निकालना है, ए और बी का क्या निकालना है, डायमेंशन निकालना है, ठीक है। V is equal to A plus B T, ठीक है। वी क्या है आपके पास, वी आपके पास वेलोसिटी, टी क्या है आपके पास, टी आपके पास है टाइम, ठीक है। आपको डायमेंशन किसका निकालना है, ए और बी का आपको क्या निकालना है, डायमेंशन निकालना है। पहले आप ए का डायमेंशन निकाल लो और बी का निकालना है, ठीक है। तो dimension of A is equal to dimension of the V, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपको क्या करनी है, निकालनी है। अब देखो जो आपका एक्सेलरेशन होता है वो क्या होता है आपका, डिस्प्लेसमेंट एक्सेलरेशन सॉरी होता है change in velocity per unit time, ठीक है। तो ये क्या आ गया, लेंथ अपॉन टाइम, ठीक है, लेंथ अपॉन टाइम आ गया। तो यहाँ से क्या आ गया, ये एल टी ऊपर जाएगा तो जो इसका डायमेंशन फॉर्मूला होता है वो होता है L T minus one. Dimension of the T निकालना हो तो वो किसके, बी क्रॉस टी का निकालना हो आपको, वो किसके इक्वल आएगा, डायमेंशन ऑफ द बी के इक्वल आएगा। ये देखो यहाँ से क्या आ जाएगा, B cross T is equal to L upon T, ठीक है। जो बी क्रॉस टी था वो आप, आपने सॉरी यहाँ पे क्या आएगा, देखो वेलोसिटी आएगा, ठीक है। वेलोसिटी क्या होती है आपकी, जो डिस्प्लेसमेंट होती है वो होती है, ठीक है। जो डिस्प्लेसमेंट की यूनिट होती है वो क्या होती है, लेंथ अपॉन टाइम आ गया, एल टी माइनस वन। आपको ये वाली साइड और ये वाली साइड रखोगे, देखो B cross T equal to L over T रखोगे, ठीक है। तो यहाँ से टी इस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, एल ओवर टी स्क्वायर। तो यहाँ से बी का जो डायमेंशन फॉर्मूला आएगा वो क्या आएगा, एल टी माइनस टू। ये क्या है आपके पास principle of homogeneity का क्वेश्चन।